Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे banking and financial awareness June part two के बारे में। 10 जून से 20 जून तक जो भी important banking financial economic news बने हैं, ये उसका वीडियो है। वीडियो एमसीक्यू के फॉर्म में है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी डिस्कस किए जाएंगे, कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स भी डिस्कस किए जाएंगे। ये current affairs का एक प्लेलिस्ट का हिस्सा है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। पहला सवाल है, how much amount allocated to state government for implementing per drop more crop components of Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana scheme P M K S Y. तो कितना फंड एलोकेट किया गया है सारे स्टेट गवर्नमेंट्स को टोटल? क्या होगा इसका सही जवाब? ऑप्शन नंबर ए, 4000 करोड़। तो 4000 करोड़ फंड एलोकेट किया गया है स्टेट गवर्नमेंट को, किस स्कीम के अंतर्गत? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना स्कीम पी एम के एस वाई। तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने 4000 करोड़ स्टेट गवर्नमेंट को दिया है फिस्कल ईयर 2020 से 21 तक के लिए। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की स्थापना कब हुई थी, शुरुआत कब हुई थी? जुलाई 2015 में, with an outlay of 5000 crore in 5 years. मतलब बजट जो था इसका 5000 करोड़ था 5 सालों के लिए। For extending water coverage for irrigation under हर खेत को पानी। इसका मेन ऑब्जेक्टिव था क्या? हर खेत को पानी, सिंचाई के लिए हर खेत को पानी। And improving water use efficiency, more crop per drop in a focused manner. More crop यानी हर एक बूंद पे ज़्यादा फसल, मोर क्रॉप पर ड्रॉप इसका ऑब्जेक्टिव था प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का। 50,000 crore to be invested in हर खेत को पानी, 28.5 lakh hectare under irrigation, 5,000 crore under micro irrigation, facilitating farmers for installing solar water pumps in field irrigation. तो ये सारा ऑब्जेक्टिव था किसका? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का। दूसरा question, which company has partnered with Mastercard to launch cardless ATM? क्या होगा इसका सही जवाब? ऑप्शन नंबर बी, एमपेज पेमेंट। तो एमपेज पेमेंट ने मास्टर कार्ड के साथ मिलकर कार्डलेस एटीएम लॉन्च किया है, ताकि बिना टच, बिना फिजिकल टच के जो मनी ट्रांजैक्शन हो वो कार्डलेस एटीएम से हो जाए। मास्टर कार्ड क्या है? जो पेमेंट गेटवे है, American multinational financial service corporation है। इसके सीईओ कौन है? Ajay Banga. Which company has partnered with First Alliance Bank to provide M P O S यानी mobile point of sale solution to S M E and other business? क्या होगा इसका सही जवाब? ऑप्शन नंबर सी, ई पैसा। ई पैसा क्या है? पी ओ एस सॉल्यूशन प्रोवाइडर है, मतलब पॉइंट ऑफ सेल का प्रोवाइडर है इंडिया में ई पैसा। तो इसने फर्स्ट अलायंस बैंक के साथ मिलकर टाई अप किया है। ये फर्स्ट अलायंस बैंक कहाँ का है? जैम्बिया का है।
So African country Zambia में बेस्ड है ये बैंक। फर्स्ट अलायंस बैंक के साथ मिलकर ई पैसा ने एम पी ओ एस यानी mobile point of sale solution का शुरुआत किया है। एस एम ई के लिए, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए और दूसरे छोटे बिजनेस के लिए इसकी शुरुआत की गई है। मोबाइल पॉइंट ऑफ सेल, जो पॉइंट ऑफ सेल जो होता है पेमेंट गेटवे, पेमेंट रिसीव करने के लिए, ट्रांजैक्ट करने के लिए जो पी ओ एस इस्तेमाल होता है, ये उसके लिए है। Government has allocated how much amount for MNREGA? तो सरकार ने कितना फंड एलोकेट किया है मनरेगा स्कीम के अंतर्गत? क्या होगा इसका सही जवाब? Option number D, 1 lakh crore. तो 1 लाख करोड़ ऑलरेडी, ये दूसरा लेआउट है, ऑलरेडी 31,493 करोड़ पहले ही दे दिया जा चुका है। तो ये जो बजट है 2020 का, उसका 50% से भी ज़्यादा हिस्सा अभी मनरेगा को दिया गया है, 31,493 करोड़। और फिर इसके बाद जो सेकंड लेआउट है ये 1 लाख करोड़ का दिया गया है इस स्कीम के अंतर्गत, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme MNREGA. RBI has banned which cooperative bank of UP for granting fresh loan and deposit for next 6 month? तो आरबीआई ने किस कोऑपरेटिव बैंक को बैन किया है अभी? तो इसका सही जवाब होगा option number B, People's Cooperative Bank. People's Cooperative Bank सहकारी बैंक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? कानपुर में। कानपुर में है इसका हेडक्वार्टर। तो इस बैंक पे अभी रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया है आरबीआई के द्वारा due to weak financial position जो अभी चल रहा है, ड्यू टू कोविड इम्पैक्ट। तो अगले 6 महीने तक कोई भी नया लोन ये नहीं देगा और कोई डिपॉजिट नहीं ये शुरू करेगा। तो People Cooperative Bank is in headquarter in Kanpur. According to UNCTAD Global Trade Update 2020, how much percentage of international trade is going to fall in second quarter of 2020? यानी अंकटैड के अकॉर्डिंग, अंकटैड क्या है? United Nation Conference on Trade and Development. तो ये रिपोर्ट तैयार करती है इकोनॉमिक्स और फाइनेंशियल कंडीशन के अकॉर्डिंग। तो जो इंटरनेशनल ट्रेड है, जो व्यापार है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है, उसमें कितने प्रतिशत की गिरावट आएगी जो 2020 का जो सेकंड क्वार्टर है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, 27%। तो 27% की गिरावट आएगी according to global trade update 2020 के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। हेडक्वार्टर ऑफ अंकटैड कहाँ है? Geneva, Switzerland. Geneva, Switzerland. Which scheme under National Cooperative Development Corporation was launched to provide paid internship to youth? Swamitra, Swanidhi, Sahay Mitra या फिर सहकार मित्र? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, सहकार मित्र। तो ये स्कीम लॉन्च किया गया by agriculture minister Narendra Singh Tomar ने। He inaugurated this scheme. Scheme एक तरह का इंटर्नशिप प्रोग्राम है for the practical experience of cooperative sector and startup industry के लिए। तो ये स्कीम शुरू किया गया है, Sahakar Mitra.
Which bank has provided LOC line of credit 215.67 million dollar to Malawi for drinking water scheme and other development projects? कौन सा बैंक ने ये लाइन ऑफ क्रेडिट लोन दिया है? तो इसका सही जवाब होगा option number A, Exim bank. Exim bank यानी export import bank of India. तो एग्जिम बैंक ने कंट्री एक मालावी, उसे ये लाइन ऑफ क्रेडिट सपोर्ट किया है फॉर ड्रिंकिंग वाटर स्कीम और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए। एग्जिम बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। Which session of GST council meeting held on June twelfth? ये कौन सा सेशन था जीएसटी मीटिंग का जो अभी हाल में हुआ जून बारह को? तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option number C. So it was the fortieth meeting, ये चालीसवां मीटिंग था जीएसटी काउंसिल का। Who presided the meeting? Finance ministry, finance minister Nirmala Sitharaman. She presided over the meeting of GST council. तो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या आया अभी इस मीटिंग से? तो जीएसटी कलेक्शन जो है अप्रैल मई में वो 45% रिड्यूस कर चुका है, 45% तक रिडक्शन आई है जीएसटी कलेक्शन में, जो अप्रैल मंथ और मई मंथ में जो जीएसटी कलेक्शन है उसमें गिरावट आई है 45% की। मतलब एक, एक लाख करोड़, एक लाख करोड़ का जो शॉर्टेज, जो डाउनफॉल हुआ है जीएसटी कलेक्शन में, वो देखा गया अप्रैल और मई मंथ को लेकर। Which bank has launched Insta Flexi Cash, an online overdraft facility for its customer? Insta Flexi Cash किसने लॉन्च किया है? इसका सही जवाब होगा option number D, ICICI bank ने। तो ऑनलाइन ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है। ओवरड्राफ्ट क्या होता है? बैंक खातों में जो जमा राशि से अधिक निकाली गई राशि होती है, जमा राशि, यानी बैंक में जो जमा राशि है उससे अधिक व्यय करने की जो छूट होती है उसे हम ओवरड्राफ्ट कहते हैं। तो ये अब ऑनलाइन प्रोवाइड किया जा रहा है किसके द्वारा? आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा। ठीक है, तो आईसीआईसीआई बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई। एमडी और सीईओ कौन है? Sandeep Bakshi. Sandeep Bakshi. Who chairs the committee formed by IBBI, Insolvency and Bankruptcy Board of India, for corporate insolvency resolution and liquidation process? कौन है? इस-, इसका सही जवाब क्या होगा? Option number A, Uday Kotak. So Uday Kotak will be the head of committee for corporate insolvency resolution and liquidation process. Uday Kotak, uh, recently appointed as the chairman of CII, Confederation of Indian Industry.
Recently which payment bank has launched Suraksha salary account for MSME? Suraksha salary account, तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option number B, Airtel payment bank. So Airtel is Airtel payment bank, the venture of Airtel company. तो एयरटेल पेमेंट बैंक ने ये लॉन्च किया है कि स्कीम सुरक्षा सैलरी अकाउंट। तो जो इसका कंडीशन से क्या रहेगा, कोई मिनिमम बैलेंस नहीं रहेगा, दो इंश्योरेंस कवर रहेगा और जो कैशलेस पेमेंट दिया जाएगा और फाइनेंशियल सिक्योरिटी दिया जाएगा अपने एम्प्लॉयज़ को, ये प्रोवाइड कराएगा कैशलेस पेमेंट और financial security to their employees. Who is the C CEO and MD of Airtel Payment Bank? Anubrata Biswas. Anubrata Biswas. Headquarter is in New Delhi. As per RBI data, the forex reserve of India crossed, foreign exchange reserve of India कितना क्रॉस कर चुका है लेटेस्ट इन June 2020? इसका सही जवाब होगा option number D, 500 billion dollar, 500 billion dollar. तो फॉरेक्स रिजर्व क्या होता है? जो, जो क्रेडिट रहता है जो इंडियन, जो सेंट्रल गवर्नमेंट जो विदेशी करेंसीज के रूप में रखती है for the backup liabilities and for monetary policy में जो चेंजेस होते हैं लिक्विडिटी के लिए, तो वो फॉरेक्स रिजर्व रखता है RBI in the form of foreign currencies. Which bank has provided loan of 750 million dollar to India under COVID-19 crisis recover facility? कौन से बैंक ने दिया है लोन? तो इसका सही जवाब होगा option number A, AIIB, Asia infrastructure investment bank. AIIB ने लोन दिया है। तो ये दूसरा फेज है लोन का, 750 मिलियन डॉलर जो है ये सेकेंड लोन है। पहला लोन ऑलरेडी 500 मिलियन डॉलर का दिया गया है, 500 मिलियन डॉलर का लोन दिया गया है जिसको को फाइनेंस किया है वर्ल्ड बैंक ने। और जो दूसरा है ये 750 मिलियन डॉलर ये दिया है किसने? एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने। इसको को फाइनेंस किया है एडीबी ने, मतलब एडीबी ने को फाइनेंस किया है, उसने भी सहायता प्रदान किया है। तो till now India has received how much loan? तो इंडिया हैज रिसीव्ड है 1.25 बिलियन डॉलर। तो भारत को 1.25 बिलियन डॉलर का लोन मिल चुका है under crisis recovery facility, facility for COVID nineteen. तो इतना लोन मिल चुका है दूसरे दूसरे संगठन और बैंकों से, 1.25 बिलियन डॉलर का loan. Which insurance company has launched India's first pay as you fly insurance for drone owners? तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option number B, H D F C Ergo. तो जो ड्रोन बनाते हैं जो देश में जो ड्रोन, अ, कंपनीज है उनके इंश्योरेंस के लिए ये एच डी एफ सी अर्गो ने एक इंश्योरेंस स्कीम लॉन्च किया है, पे एज यू फ्लाई।
As per World Investment Report release by UNCTAD, what is India rank in largest recipient of FDI in 2019? तो भारत का रैंक क्या है in terms of recipient of FDI, मतलब कि देश में एफडीआई लाने का जो ये निमंत्रण और नेता है, ये भारत, भारत की रैंकिंग क्या है इसमें? तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option number C, ninth rank में। तो India is a ninth position all over the world for attracting and largest recipient of FDI in 2019। Who top the list, which country top the list? So United State. तो यूनाइटेड स्टेट में सबसे ज़्यादा इनफ्लो होता है एफडीआई का। सो, ये जो वैल्यू है इंडिया का, जो टोटल एफडीआई रेसिपेंट ये कितना है? टोटल इक्यावन बिलियन डॉलर का है। तो इसका वैल्यू जो मॉनेटरी वैल्यू है वो इक्यावन बिलियन डॉलर का FDI India has attracted and received in 2019। RBI has increased minimum net own funds NOW of housing finance companies to कितना होगा? How much crore? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, 20 crore. ICICI Home Finance Company has released an affordable housing loan scheme named Sahaj, Swayam, Saral या फिर सुलभ। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सरल। तो Saral is an housing financing loan for rural and urban areas launched by ICICI Home Finance Company. Saral scheme, housing loan scheme है Saral. Which insurance company has collaborated with East Consultancy Service to offer Aadhaar based paperless offline e KYC service? तो ई केवाईसी सर्विस मतलब ऑफलाइन केवाईसी सर्विस देने के लिए कौन से बैंक ने शुरू किया, इंश्योरेंस कंपनी ने शुरू किया, सॉरी। तो इसका सही जवाब होगा option number B, Tata AIA life insurance company. Tata AIA life insurance company ने Aadhaar based paperless offline KYC facility की सर्विसेज शुरू की है ईस्ट कंसल्टेंसी सर्विसेज के साथ मिलकर Tata AIA. TPG Capital and L Catterton has bought how much percentage stakes in Reliance Jio platform recently? तो टीपीजी कैपिटल और एल कैटरटन ने मिलकर कितना परसेंटेज स्टेक लिया है अभी रिलायंस जियो में? तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, 1.32%। तो ये नाइन्थ एंड टेंथ इन्वेस्टमेंट है अभी रिलायंस जियो प्लेटफॉर्म में बाय फॉरेन वेंचर्स। तो टीपीजी कैपिटल ने कितना स्टेक लिया है? 0.93% का। और एल कैटरटोन ने कितना लिया है? 0.39% का। इन दोनों को कंबाइन करके ये हुआ 1.32% का जो परसेंटेज स्टेक है रिलायंस जियो में अभी खरीदा गया है, इन्वेस्ट किया गया है।
Another investment on 18th June, Saudi Arabia Public Investment Fund bought 2.32% in Jio platform for 11,367 crore. ग्यारह हज़ार तीन सौ सड़सठ करोड़ का जो इन्वेस्टमेंट जो खरीदा है परसेंटेज स्टेक जियो में, इसने खरीदा है Saudi Arabia public investment fund ने, जिसकी परसेंटेज क्या है वैल्यू 2.32%। तो ये ग्यारहवां इन्वेस्टमेंट है दो महीनों में, पिछले दो महीनों में, यानी 22 अप्रैल से 22 जून, माफ़ कीजिए 20 जून तक में ये ग्यारहवां इन्वेस्टमेंट है रिलायंस जियो प्लेटफॉर्म में। तो टोटल कितना हो चुका है अभी अब तक? फेसबुक ने किया 9.99% का, 4357 करोड़ का, सिल्वर लेक ने 1.15% किया, विस्टा ने 2.32% किया। आप देख सकते हैं ये चार्ट में जो मैंडेटरी वैल्यू है, जो डील वैल्यू है वो कितने करोड़ में है, मैं परसेंटेज का बता रहा हूँ। जनरल अटलांटिक ने 1.34 किया, के के आर ने 2.32, मुबाडला ने 1.85, सिल्वर लेक ने 0.93 दोबारा किया, आडिया ने Abu Dhabi, Abu Dhabi investment authority 1.16%, TPG ने 0.93%, एल कैटाटो ने 0.39 और पीआईएफ जो लेटेस्ट 18 जून को किया वो 3.2% किया है। तो टोटल इन्वेस्टमेंट कितना हो चुका है? 115,693.95 करोड़ का इन्वेस्टमेंट रिलायंस जियो में अब तक हो चुका है। तो मैक्सिमम जो ज़्यादा है यूएस बेस्ड कंपनी है और Dubai Saudi Arabia based company है, इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है। तो 11 investment till date in Reliance Jio platform. Some more important points and figures. Adani Green Energy Limited has won world largest solar contract worth $6 billion. The amount allocated for emergency credit line guarantee scheme for MSMEs 3 lakh crore. CBIC, Central Board of Indirect, has launched Turant Customs at Bengaluru and Chennai. Which bank has relaunched Insta Saving Bank account Aadhaar based? So State Bank of India has launched this. Who has appointed as CEO of UTI Asset Management Company? Imtiazur Rahman. India's first natural gas trading platform launched in Delhi, named India Gas Exchange, Indian Gas Exchange. Central government has influenced how much capital to India's infrastructure finance company IIFCL? कितना? 5298 करोड़ का। The company appointed as auditor for PM Cares for next 3 years. तो PM Cares जो है उसके लिए जो ऑडिटर किसे अपॉइंट किया गया है? SAARC and Associates. So Delhi based chartered accountant firm SAARC and Associates को PM Cares के लिए ऑडिटर अपॉइंट किया गया है अगले 3 सालों के लिए। NABARD has made an investment in rural fintech startup Jai Kisan. As per SEBI, promoter who owns 25% or more are allowed to increase shareholding up to 10% in a year. Universal Sompo General Insurance Company has partnered with Karnataka Bank to launch a health insurance policy.
Central central government again funded for Jal Jeevan Mission to four more states. तो चार स्टेट्स को और जल जीवन मिशन के लिए फंडिंग किया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने। महाराष्ट्र को कितना दिया? अठारह सौ उनतीस करोड़, कर्नाटक को eleven eight nine point four crore, Tripura को one fifty six point six one crore और झारखंड को फाइव सेवेंटी टू करोड़ जल जीवन मिशन के लिए। कुछ दिन पहले सात एंड आठ स्टेट्स को दिया गया था fund. Some recent forecast of economic growth and GDP for India. तो वर्ल्ड बैंक का जो ग्लोबल एनर्जी प्रोजेक्ट है उसने कितना दिया है? माइनस थ्री पॉइंट टू परसेंट जो इकोनॉमिक ग्रोथ है। ओईसीडी ने जीडीपी रिपोर्ट कितना दिया है इंडिया के लिए? Minus seven point three percent. Fitch rating ने कितना दिया growth rate? Nine point five percent. तो फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा आपको? आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आप मेरे चैनल पे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you, thank you very much for watching.